आम जनता में भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश और देश की सरकार के लिए बिल्कुल विश्वास खत्म हो गया है। हमारे पूर्वजों ने देश के लिए गर्दनें कटाई हैं। हमारे इतिहास से नफरत करने वाले, जलने वाले इसलिए जलते हैं कि उनका कोई इतिहास ही नहीं है। इनके पापों की सजा मिलेगी इनको। जहर दे के मारा गया है और मुख्तार अंसारी का शव दफन किया गया है। शर्म से चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। जिसकी अभिरक्षा में है, अगर वही हत्या कर रहा तो इससे बड़ा पाप क्या होगा।
नमस्कार, 4PM में आप सभी का स्वागत है। देश में इस वक्त लोकसभा चुनाव और मुख्तार अंसारी की मौत की चर्चा जोरों से है। पांच बार के विधायक मुख्तार अंसारी की गुरुवार को बांदा जेल में तबीयत बिगड़ने से उन्हें बांदा के मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया था, लेकिन इलाज के दौरान मुख्तार अंसारी की मौत हो गई। शनिवार को मुख्तार अंसारी को गाजीपुर के मोहम्मदाबाद के कालीबाग कब्रिस्तान में उनके पिता की कब्र के बगल उनको दफनाया गया। जनाजे में हजारों की संख्या में लोग मौजूद थे। आखिरी दर्शन करना चाह रहे थे लोग मुख्तार अंसारी के। बता दें कि मुख्तार की मौत से तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं। परिवार से लेकर विपक्ष तक इसे हत्या बता रहा है। जी हां, जहां सरकार तमाम लोग इसे नेचुरल डेथ बता रहे हैं, तो वहीं विपक्ष और परिवार के लोग मुख्तार अंसारी की मौत हत्या बता रहे हैं। पहले भी मुख्तार अंसारी ने यह आरोप लगाया था, कहा था कि उसे खाने में जहर दिया जा रहा है। मुख्तार के वकील ने भी यही बयान दिया था। उसके बाद परिवार वालों ने भी यही बात कही कि मुख्तार अंसारी को खाने में जहर दिया जा रहा है और अभी तक परिवार वाले यही बात कह रहे हैं कि मुख्तार अंसारी की मौत नेचुरल डेथ नहीं है, बल्कि उसकी हत्या की गई है। परिवार ने पहले ही मुख्तार को जहर दिए जाने की कई बार बात कही थी, तो वहीं विपक्ष भी लगातार सरकार को मुख्तार की मौत का जिम्मेदार बता रहा है। मुख्तार अंसारी के भाई सांसद अफजाल अंसारी लगातार मीडिया में आ रहे हैं और मीडिया में आकर भाई की मौत को हत्या बता रहे हैं। उन्होंने कहा था कि मुख्तार अंसारी को मारकर रास्ते से हटाया गया है। सही वक्त आने पर हम इस बात का पुख्ता सबूत देंगे कि मुख्तार को जेल में जहर देकर मारा गया है। वहीं कुछ अपराधियों को बचाने के लिए पूरी सरकार और उसकी मशीनरी ने बहुत बड़ी साजिश रची है। अफजाल अंसारी ने कहा था कि उन्हें कोई शर्म नहीं है कि 26 मार्च को मुख्तार अंसारी को बांदा जेल से मेडिकल कॉलेज भेजा गया था। पुलिस ने कहा कि उन्हें इसलिए भेजा गया क्योंकि डॉक्टरों ने सुझाव दिया था, जब हम अस्पताल पहुंचे तो हमें बड़ी मुश्किल से सिर्फ पाँच मिनट के लिए मिलने दिया गया और इस दौरान मुख्तार अंसारी ने कहा था कि उनको जहर दिया गया था और इस वजह से वो बेहोश हो गए थे। वहीं उनका यह कहना था कि मुख्तार अंसारी ने बताया था कि वह बेहद दर्द में है। तो भाई अफजाल अंसारी लगातार कई खुलासे कह रहे हैं। मुख्तार अंसारी ने क्या कुछ कहा था उनसे, वो सब बातें मीडिया के सामने वो अब रख रहे हैं। वहीं एक बार फिर अफजाल अंसारी ने बड़ा बयान दिया है। मुख्तार अंसारी की मृत्यु के बाद अफजाल अंसारी का ये एक बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि षड्यंत्र के तहत यह हत्या की गई है, इससे आम जनता में बीजेपी के लिए विश्वास खत्म हो गया है। उन्होंने कहा कि हमारा एक इतिहास रहा है, जो लोग सत्ता में आज बैठे हैं उनका कोई इतिहास नहीं है, लेकिन हमारा एक इतिहास रहा है, हमारे पूर्वजों ने देश के लिए गर्दन कटाई है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मुख्तार अंसारी को जहर देकर मारा गया है और ये बात अफजाल अंसारी बार-बार दोहरा रहे हैं। परिवार के कई लोग ये बात बार-बार कह रहे हैं। बेटे उमर अंसारी ने भी एक बार नहीं कई बार ये बात कही थी कि उनके पिता को जहर देकर मारा गया है, यह हत्या है। वहीं अफजाल अंसारी भी लगातार मीडिया में आकर ये बात कर रहे हैं और परिवार वाले विपक्ष लगातार इस पूरे मामले की जांच की बात कह रहे हैं कि इस पूरे मामले की जांच हो और सच सामने आना चाहिए। क्या कुछ कहा है अफजाल अंसारी ने, वो आपको सुनाते हैं।
उसकी इस तरह से निर्ममता पूर्वक सुनियोजित षड्यंत्र के तहत हत्या जो की गई है, आम जनता में भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश और देश की सरकार के लिए बिल्कुल विश्वास खत्म हो गया है और किसी दूसरे चश्मे पर इसको ढाला नहीं जा सकता। ये मुख्तार अंसारी का मामला है, ये अंसारी परिवार का मामला है। इस परिवार के एक इतिहास है। जो लोग आज सत्ता में हैं उनके बाप दादा का कोई इतिहास नहीं होगा एक नाखून कटाने का। हमारे पूर्वजों ने देश के लिए गर्दनें कटाई हैं। हमारे इतिहास से नफरत करने वाले, जलने वाले इसलिए जलते हैं कि उनका कोई इतिहास ही नहीं है। हमारे मामले को सांप्रदायिक रंग नहीं दिया जा सकता। हम लोग सभी धर्मों से और सभी धर्मों के मानने वालों से अपना सामंजस्य रखते हैं। सर्वधर्म समभाव। हम इस्लाम धर्म के मानने वाले हैं और हमारे मजहब में ये कहा गया है कि मौत का एक दिन निश्चित है। और मैंने कई बार ये बात कही है कि जिस दिन आ जाएगी मुख्तार की, तो यही तरीका शायद तय, तय था और जहर दे करके उसकी हत्या हुई है। अब हम लोग कोशिश करेंगे कि इस घटना में जो लोग संलिप्त रहे हैं इसमें शासन में, सरकार में, पुलिस विभाग में मुख्तार ने खुद अपने पत्र में लिखा है, एसटीएफ के सुप्रीमो जो है अमिताभ यश साहब उसमें संलिप्त है, डीजी uttar pradesh के इसमें संलिप्त हैं, एलजी जम्मू कश्मीर इसमें संलिप्त हैं, प्रमुख सचिव गृह, मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव, बड़े हाई लेवल पे सारी प्लानिंग हुई है। और उनकी हत्या करने के लिए तो ये लोग बहुत सा षड्यंत्र रचे आज तक। अभी दिन पूरा नहीं हुआ था तो टल जाता था। इस बार शायद कुदरत को भी यही मंजूर हो गया, लेकिन इनके पापों की सजा मिलेगी इनको। जहर दे के मारा गया है और मुख्तार अंसारी का शव दफन किया गया है। तो जो शव दफन होता है, अगर उसको ठीक ठाक से दफन किया जाए तो एक दो साल, पांच साल, दस साल के, बीस साल के बाद भी जब चाहेंगे वो, उसमें से एक बाल और एक नाखून भी सलामत मिल गया तो उससे भी सिद्ध हो जाएगा कि ये आदमी मारा गया था तो जहर से मरा था कि नहीं।
तो अफजाल अंसारी को आपने सुना। बता दें कि मुख्तार अंसारी की मौत को लेकर देश भर में इस वक्त हंगामा मचा हुआ है और तरह तरह की चर्चाएं भी हो रही है। कोई इसे हत्या बता रहा है तो कोई नेचुरल डेथ मान रहा है। लेकिन जिस तरह से लोकसभा चुनाव का माहौल है तो विपक्ष इस मुद्दे को उछालने में लगा है। विपक्ष के कई नेताओं ने मुख्तार अंसारी की मौत पर शोक जताया है। कोई अंतिम संस्कार में शामिल हुआ तो कोई बाद में गया। हालांकि विपक्ष भी इस पूरे मामले में संभल कर ही बोल रहा है। जी हाँ, वो जानता है कि माहौल क्या है इस वक्त, तो हमको संभल कर ही बोलना चाहिए। बोलना भी है और संभल कर भी बोलना है, दोनों बातें इसमें हैं। बता दें कि मुख्तार अंसारी की मौत के बाद परिजन ने सत्ता पक्ष के इशारे पर बांदा जेल प्रशासन पर धीमा जहर देकर मौत की घाट उतारने का आरोप लगातार है परिजन। वहीं विपक्ष और सत्ता पक्ष के नेताओं के बीच मुख्तार की मौत पर आरोप और प्रत्यारोप की जुबानी जंग भी देखने को मिल रही है। लेकिन मुख्तार अंसारी की मौत पर राजनीतिक गलियारों में तरह तरह की चर्चाएं हो रही हैं। चर्चा इस बात की है कि लोकसभा चुनाव में भी मुख्तार अंसारी की मौत का असर देखने को मिलेगा। जानकार कहते हैं कि मुख्तार अंसारी की न्यायिक अभिरक्षा में मौत होना अपने आप में बड़ा सवाल उठता है। मुख्तार अंसारी की मौत से गाजीपुर के साथ जिले के आसपास की कई लोकसभा सीटों के चुनाव पर इसका प्रभाव साफ तौर पर देखने को मिलेगा। साथ ही प्रदेश के पूर्वांचल के भी कई सीटों पर इसका असर पड़ने वाला है। वहीं कुछ लोग मानते हैं कि इसका सीधा फायदा सपा को मिलेगा और इसकी भरपाई भाजपा को नुकसान के रूप में करनी पड़ेगी। अब मुख्तार अंसारी की मौत को लेकर जिस तरीके से तमाम सवाल खड़े हो रहे, हो रहे हैं कि जो परिवार के लोग हैं वो इसे हत्या बता रहे हैं, जांच के आदेश जिस तरीके से यूपी सरकार ने दिए हैं, Yogi adityanath सरकार ने दिए हैं, तो उस जांच में क्या कुछ निकल कर आता है अभी हमको उसका इंतजार करना होगा। लेकिन जिस तरीके से ये सवाल उठ रहा है कि मुख्तार अंसारी की मौत से लोकसभा चुनाव में पूर्वांचल में कितना असर पड़ेगा, ये एक अपने आप में बड़ा सवाल है। क्योंकि मुख्तार अंसारी की, मुख्तार अंसारी की अगर बात की जाए तो पूर्वांचल में बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुख्तार अंसारी को गरीबों का मसीहा कहते हैं, तो कई ऐसे लोग भी हैं जो मुख्तार अंसारी को माफिया, गुंडा, डॉन, हत्यारा, न जाने किन किन शब्दों से वो लोग नवाज रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें पूर्वांचल की तो पूर्वांचल में एक तबका है वो मुख्तार अंसारी को मसीहा मानता है और एक तबका ऐसा है जो मुख्तार अंसारी को माफिया मानता है। तो इसका साफ असर पूर्वांचल में अब देखने को मिलेगा। और अगर हम फायदे की बात करें तो जाहिर सी बात है कि जहां-जहां मुख्तार अंसारी की जिन-जिन सीटों पर दबदबा रहा है अंसारी परिवार का, तो वहां पर ज़रूर इस बार जो है माहौल बदला हुआ नज़र आएगा। क्योंकि एक जिस तरीके से जो माहौल अब बना है मुख्तार अंसारी की मौत के बाद, तो पूर्वांचल की राजनीति में इसका असर बहुत पड़ने वाला है। तो अब इंतज़ार इस बात का है कि जांच में आखिरकार क्या कुछ निकल कर आता है। जिस तरीके से बीजेपी सरकार ने मुख्तार अंसारी की मौत की जांच के आदेश दिए हैं, तो इसका इंतज़ार अभी करना होगा। लेकिन परिवार के आरोप एक तरफ हैं और सरकार इसे नेचुरल डेथ मान रही है। ऐसे तमाम वीडियोस को देखने के लिए आप बने रहिए 4PM के साथ।